ब्रह्मविहार के मैत्री, करुणा, मुदिता, उपेक्षा भावों से युक्त हो विहरना तथागत बुद्ध के मार्ग का सीधा व स्पष्ट अर्थ है। अकुशल कर्म या पांच निवरण के दूर होने पर चित्त के सुख की अवस्था, जहां पर आंतरिक दुख की छटपटाहट, व्याकुलता, बेचैनी कमजोर पड़ने लगती है और धीरे धीरे ब्रह्मविहार के सुख का अनुभव होता है। यह उतना ही सीधा व स्पष्ट है जैसा कि तथागत बुद्ध के शब्दों में कहा गया है। मगर कई लोगों की रहस्यवादी सोच इस सीधे व सरल मार्ग को भी समझने में भ्रमित हो जाती है और वे इस पर विश्वास कर बैठते हैं कि ब्रह्मा का लोक कहीं पर है और वहीं पर मृत्यु के पश्चात जाने पर यह अनुभव प्राप्त होगा कि कोई ब्रह्मा है और उसने अपना कोई लोक बनाया हुआ है और वे इसी को सत्य माने बैठे हैं। जबकि तथागत बुद्ध द्वारा सिखाया गया 7 बोध्यंग, जिसमें एक है धर्म विचय, जिसका अर्थ है कि किसी भी विषय की गहरी जांच पड़ताल की जानी चाहिए और जब तक वह स्वतः का अनुभव ना हो जाए, प्रमाणित ना हो जाए, तब तक उसे नहीं स्वीकारना चाहिए। क्योंकि जैसे ही ब्रह्मा कोई है और ब्रह्मा का कोई लोक है, आप इस पर विश्वास करने लगते हैं तो हम फिर से वहीं पर चले जाते हैं जहां पर तथागत बुद्ध दीघनिकाय के तेविज्य सूत्र में इनसे संबंधित प्रश्न पूछते हैं। जैसे कि हमने देखा, इस सूत्र में दो ब्राह्मण वासिष्ठ और भारद्वाज माणवक ब्रह्मा व ब्रह्मा के लोक के होने का दावा बुद्ध के समक्ष करते हैं। तो इस सूत्र में बुद्ध उनसे पूछते हैं, पहला, क्या ब्रह्मा को किसी ने देखा है? दूसरा, जो ये दावा त्रैविद्र ब्राह्मण करते हैं और ये जो मंत्रों के प्रवक्ता भी माने जाते हैं, क्या उनकी पिछली 7 पीढ़ी में किसी ने ब्रह्मा को देखा है? तीसरा, और नहीं उत्तर मिलने पर तो उनका कथन ही अप्रमाणिक क्यों न स्वीकार कर लिया जाए।
और चौथा प्रश्न, ब्रह्मा सहित देवताओं का आह्वान का दावा किया जाता है, तो क्या संभव है कि यदि कोई आह्वान करे और नदी का दूसरा तीर स्वतः ही चलकर इस पार आ जाए? तो यदि कोई ब्रह्मा या उसके लोक पर विश्वास करने लगता है तो उसके भी समक्ष फिर से वही प्रश्न उत्पन्न हो जाते हैं कि जिन प्रश्नों को तथागत बुद्ध ने तेविज्य सुत्त में ब्रह्मा के संदर्भ में पूछा, और वहां पर वे दोनों माणवक भी उन प्रश्नों का उत्तर देने में असमर्थ दिखाई देते हैं। तो यदि ब्रह्मा जैसा कोई है और उसका कोई लोक है तो वे बुद्ध द्वारा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर क्यों नहीं दे पाते हैं? और यदि आपको भी लगता है कि ब्रह्मा है और उसका कोई लोक है, तो आप स्वतः ही इन बुद्ध द्वारा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर दे दीजिए। और इन प्रश्नों के दौरान बुद्ध उन माणवकों से उनके उत्तर की प्रामाणिकता की भी मांग करते हैं, जिसके जवाब में भी वे कोई प्रमाण नहीं दे पाते। तो क्यों न तथागत बुद्ध की तरह प्रामाणिकता के अभाव में ब्रह्मा और उनके लोक का खंडन कर दिया जाए। और बुद्ध सोतापन्न की अवस्था के लिए तीन अवरभागीय संयोजन का नाश होना, जो है पहला सत्काय दृष्टि, दूसरा शील व्रत परामर्श, तीसरा विचिकित्सा, में पूरी तरह से स्पष्ट करते हैं कि किसी आत्मा या रहस्यमयी अस्तित्व पर विश्वास करना, व्रत या किसी प्रकार के विशेष आचरण से शुद्धि प्राप्त करना, पूजा पाठ, कर्मकांड या पहले से चली आ रही मान्यताओं पर विश्वास, जब तक इन सभी से मुक्त नहीं हुआ जाता है तब तक सोतापन्ना की अवस्था प्राप्त नहीं होती है। शुद्ध रूप से वही मत व विचार स्वीकारे जाएं जो स्वतः के अनुभव पर स्पष्ट हो जाएं। सभी प्रकार के ईश्वर, लोक व आत्मा जैसी मान्यताओं का प्रमाणों के अभाव में खंडन, तभी साधक आगे बढ़ पाएगा। नहीं तो यही कर्मकांड, यही मान्यताएं आगे चलकर बंधन बन जाती हैं। और शुद्ध रूप से तथागत बुद्ध द्वारा बताए गए सुख विहार में भी भ्रम उत्पन्न करती हैं। बुद्ध के अनुसार जीवन में अनुभव हमारे चित्त की अवस्थाओं पर निर्भर होते हैं। यदि ये चित्त दूषित रहेगा, अकुशल कर्मों में लगा रहेगा, तो यह दुख में पड़कर व्याकुल ही रहेगा। यदि सही तरीके से चित्त की अवस्थाओं को समझ, चार आर्य सत्य का ज्ञान कर कुशल धर्मों का पालन करे, तो ही उसका चित्त दुखों से दूर होने लगता है। और जब पांच नीवरण दूर होते हैं तब चित्त की शुद्ध अवस्थाएं उत्पन्न होती हैं, जो मैत्री, करुणा, मुदिता व उपेक्षा भाव से युक्त होती हैं, जिसे ब्रह्मविहार कहते हैं। बड़ा ही सीधा व स्पष्ट है, नीवरण दूर हुए कि चित्त निर्मल होने लगता है और चित्त सुख विहार करता है। ये अनुभव बुद्ध के संदेशों की तरह स्पष्ट है, प्रमाणिक है, समक्ष है। इसका पालन कर कोई भी इसे पा सकता है। हालांकि हमें सुत्तों में ब्रह्मा व इंद्र का जिक्र मिलता है और यह हमें तथागत बुद्ध के समय की मान्यताओं के बारे में जानकारी देते हैं। तो क्यों तथागत बुद्ध द्वारा बताए गए सरल स्पष्टीकरण को कि ब्रह्मा कोई है, ब्रह्मविहार कोई ब्रह्मा का लोक है, इसे मानकर जटिल किया जाए? क्योंकि जैसे ही कोई ब्रह्मा है या ब्रह्मा का लोक है, इस तरीके से भ्रम में पड़ता है, वह रहस्यवादी सोच की तरह सोचने लगता है, और जबकि इसके लिए कोई प्रमाण नहीं है। इसीलिए सोतापन्न की अवस्थाओं में बुद्ध इसे एक अवरभागीय संयोजन मानते हैं और इस प्रकार की सोच से बचने के लिए कहते हैं। और इसी प्रकार की एक ऐसी ही परिस्थिति का वर्णन मज्झिम निकाय के सलेख सूत्र में मिलता है। एक समय बुद्ध सावस्थी में अनाथ पिंडक के आराम जेतवन में विहार करते थे। वहां पर उन्होंने आयुष्मान महाचुंद के एक प्रश्न का समाधान करते हुए कहा, संसार में आत्मवाद अथवा लोकवाद को लेकर जो अनेक प्रकार की दृष्टियां उत्पन्न होती हैं, उनको जहां ये दृष्टियां उत्पन्न होती हैं, जहां ये आश्रय ग्रहण करती हैं, जहां ये व्यवहृत होती हैं, वहां यह मेरा नहीं, न यह मैं हूं, न यह मेरी आत्मा है। इस प्रकार के यथार्थ तौर पर सम्यक प्रज्ञा से देखकर इन दृष्टियों का प्रहार परित्याग होता है। तो यहां पर भी बुद्ध आत्मा या किसी भी प्रकार के लोक का खंडन करते हैं। यह मैं हूं या मेरी आत्मा है। आत्मा मृत्यु के बाद किसी लोक में जाती है, इस प्रकार के सभी प्रकार के मतों को प्रज्ञा के सहारे, बुद्धिमत्ता के धर्म विषय से, चिंतन मनन से इन दृष्टियों का त्याग कर देना चाहिए। और फिर इसी सूत्र में बुद्ध आगे कहते हैं, यदि प्रथम ध्यान करते हुए कोई भिक्षु समझे कि मैं कड़ा तप करते हुए विहर रहा हूं, तो यह ऐसा नहीं है। आर्य विनय में इसे दृष्ट धर्म सुख विहार, इसी जन्म में सुख पूर्वक सुख विहार करना कहते हैं। यही बात द्वितीय, तृतीय तथा चतुर्थ ध्यान के बारे में भी चरितार्थ होती है। यदि कोई भिक्षु आकाशानन्त्यायतन, विज्ञानानन्त्यायतन, आकिंचन्यायतन और नैव संज्ञा न संज्ञायतन को प्राप्त होकर विहरते समय ऐसा समझे कि मैं कड़ा तप कर रहा हूं, तो यह ऐसा नहीं है। आर्य विनय में इन्हें शांति विहार कहते हैं। तो यहां पर तथागत बुद्ध शांति विहार का संदर्भ पेश करते हैं कि ध्यान की 9 अवस्थाएं जो शांति विहार को उपलब्ध कराती हैं, जो चित्त के सुख की अवस्था है। और फिर कड़े तप के संदर्भ में बुद्ध आगे कहते हैं, कड़ा तप ऐसे प्रसंगों में करना चाहिए। दूसरे हिंसक होंगे, हम अहिंसक रहेंगे। दूसरे प्राण लेने वाले होंगे, हम इससे विरत रहेंगे। दूसरे बिना दिया लेने वाले तस्कर होंगे, हम इससे विरत रहेंगे। दूसरे अब्रह्मचारी होंगे, हम ब्रह्मचारी रहेंगे। दूसरे झूठ बोलने वाले होंगे, हम इससे विरत रहेंगे। दूसरे चुगली खाने वाले होंगे, हम इससे विरत रहेंगे। दूसरे कठोर वचन बोलने वाले होंगे, हम इससे विरत रहेंगे। दूसरे व्यर्थ प्रलाप करने वाले होंगे, हम इससे विरत रहेंगे। कुशल धर्मों यानी अच्छी बातों के बारे में विचार उत्पन्न होना ही बड़ा हितकर होता है। काया और वाणी से उसके अनुष्ठान का तो कहना ही क्या। इसलिए इन बातों के बारे में विचार करना चाहिए। दूसरे हिंसक होंगे, हम अहिंसक रहेंगे। तो यहां पर अहिंसक होने का संदेश, कि मैं अहिंसा का पालन करूंगा, मैं किसी के प्राण नहीं लूंगा, मैं चोरी नहीं करूंगा, मैं ब्रह्मचर्य रहूंगा, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मैं किसी की चुगली नहीं करूंगा, मैं किसी से कठोर वचन नहीं बोलूंगा, मैं व्यर्थ प्रलाप नहीं करूंगा, मैं मन शरीर व वाणी से केवल और केवल शुद्ध कुशल कर्म करूंगा। और फिर इसी सूत्र में बुद्ध आगे कहते हैं, जैसे कोई विषम उबड़ खाबड़ मार्ग हो और उसकी परिक्रमा करने के लिए दूसरा समतल मार्ग हो, अथवा जैसे कोई विषम दुस्तर तीर्थ नाव का घाट हो और उसकी परिक्रमा करने के लिए दूसरा समतीर्थ हो, ऐसे ही हिंसक व्यक्ति की परिक्रमा करने के लिए अहिंसा होती है। जैसे अकुशल धर्म नीचे गिराने वाले होते हैं और कुशल धर्म ऊपर उठाने वाले, वैसे ही हिंसक व्यक्ति को अहिंसा ऊपर उठाने वाली होती है। जो स्वयं गिरा हुआ है वह दूसरे गिरे हुए को उठा पाएगा, यह संभव नहीं है। जो स्वयं गिरा हुआ नहीं है वह दूसरे गिरे हुए को उठा पाएगा, यह संभव है। जो स्वयं अदांत संयम रहित अविनीत अपरिनिर्वृत्य परिनिर्वाण न पाया हुआ है वह दूसरे को दांत विनीत परिनिर्वृत्त करेगा, यह संभव नहीं है। जो स्वयं दांत विनीत परिनिर्वृत्त है वह दूसरों को दांत विनीत परिनिर्वृत्त करेगा, यह संभव है। हिंसक व्यक्ति के लिए अहिंसा परिनिर्वाण के लिए होती है। तो यहां पर बुद्ध अहिंसा की श्रेष्ठता का वर्णन करते हैं, क्योंकि कोई भी किसी दूसरे से अपने लिए हिंसा का व्यवहार नहीं चाहता है, तो हमें भी दूसरों के प्रति हिंसा नहीं करनी चाहिए। और इसीलिए अहिंसा के रास्ते ही परिनिर्वाण का मार्ग प्रशस्त होता है। और फिर इसी सूत्र में बुद्ध आगे कहते हैं, अंत में बुद्ध ने आयुष्मान चुंद को कहा, श्रावकों के हितैषी अनुकंपक शास्ता ने अनुकंपा करके जो कुछ करना चाहिए था वह कर दिया है। अब यह रहे वृक्ष मूल, यह रहे शून्यगार, ध्यानरत हो जाओ, प्रमाद मत करो, बाद में पछतावा मत करना। यह तुम्हारे लिए हमारा अनुशासन है। तो इस प्रकार से यहां पर हमें प्रज्ञा, शील व समाधि का संदेश मिलता है कि सही प्रज्ञा से समझ सही आचरण का अनुकरण कर, वह सही समाधि का अभ्यास कर। भिक्षु या साधक सुख विहार की अवस्थाओं को प्राप्त होता है और शून्यगार में विपश्यना व ध्यान का अभ्यास। बुद्ध पूरी तरह से स्पष्ट करते हैं कि हमें पूरी तरह से ध्यानरत हो प्रयास करना चाहिए, क्योंकि यही ध्यान हमें ब्रह्मविहार के सुख के मार्ग का अनुभव कराता है। धन्यवाद।